हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं crop biotechnology के बारे में। तो crop biotechnology में हम लोग बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके एग्रीकल्चर फील्ड में जो यील्ड और वैरायटी है उसे हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इसमें हाइब्रिड सीड का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। मतलब एक प्लांट है जो बहुत ही ज़्यादा फ्रूट देता है बट बीमार पड़ जाता है, दूसरा प्लांट है जो फ्रूट बिल्कुल नहीं देता है बट बीमार नहीं पड़ता है। तो दोनों की सीड को अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन करा दूँ तो दोनों की क्वालिटीज़ एक हो जाएंगी, तो वो बीमार भी नहीं पड़ेगा, फ्रूट भी ज़्यादा देगा। तो उसे हम लोग हाइब्रिड सीड बोलते हैं। फिर जीएम क्रॉप्स का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम लोग जीनोम में थोड़े बहुत आर्टिफिशियल चेंजेस ला देते हैं, जिसके वजह से हम लोग अब मन चाही उसको शेप और वैरायटी दे सकते हैं। तो ऐसे क्रॉप्स को हम लोग बोलते हैं जीएम क्रॉप। और बैसिलस थुरिनजेनेसिस का जो बैक्टीरिया होता है, इसके जीन्स को अगर हम लोग उसमें डाल दें तो वो दूसरे जो इंसेक्ट्स हैं उनसे खुद को बचा सकता है। तो इसे हम लोग बीटी कॉटन और बीटी ब्रिंजल में बैसिलस थुरिनजेनेसिस डालते हैं, जो कि इंसेक्ट्स के एलिमेंट्री कैनाल को पूरी तरीके से चकनाचूर कर देता है, जिसकी मदद से वो बच जाते हैं, सेफ रहते हैं। फिर आता है हम लोगों का गोल्डन राइस, जिसमें विटामिन ए का सिंथेसिस बहुत ही तेज़ तेईस गुना ज़्यादा हो जाता है, जिसकी मदद से बहुत ही ज़्यादा बीटा कैरोटीन रिलीज़ होता है और इसके कारण इनमें जो गोल्डन कलर होता है वो बहुत ही डेंसली इम्पार्ट हो जाता है। फिर आते हैं हर्बिसाइड टॉलरेंट प्लांट, मतलब वीड्स जो रहते हैं वो हमेशा ग्रोथ को अफेक्ट कर देते हैं। वीड्स मतलब unwanted grass in the field, तो ये सब हमेशा अफेक्ट कर देते हैं मेन क्रॉप के ग्रोथ को। बट अगर हर्बिसाइड्स को हम लोग यूज़ करें तो वो मेन क्रॉप्स को भी हार्म करेगी, वीड्स को अगर डिस्ट्रॉय करने के लिए यूज़ करें। तो हम लोग क्यों ना वो जो हर्बिसाइड्स हैं उनका जो जीन है उनको आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंजेस ला के प्लांट्स में इंट्रोड्यूस कर दिया जाए। तो इसकी मदद से हर्बिसाइड टॉलरेंट प्लांट बनाए जाते हैं, जिसकी मदद से हम लोग वीड्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ये थे हम लोगों के crop biotechnology में कुछ पार्ट्स। और लास्ट वन आता है हम लोगों का बायो फर्टिलाइज़र्स। तो बायो फर्टिलाइज़र्स में हम लोग केमिकल्स की जगह पे बैक्टीरिया का यूज़ कर सकते हैं, जैसे राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, नॉस्टॉक, एनाबियना और प्लांट्स लाइक एजोला, इन सभी को हम लोग यूज़ कर सकते हैं बायो फर्टिलाइज़र की तरह। तो इसमें हम लोग केमिकल्स की जगह बायो फर्टिलाइज़र्स का यूज़ कर सकते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी मदद से प्लांट्स को सेफ रख सकते हैं हम लोग। तो ये थे हम लोगों के कमर्शियल एप्लीकेशंस ऑफ biotechnology.